पवंदीप राजन अरुनता कांचुलाल को लेकर एक बड़ी खुशकबरी सामने आई है वो खुशकबरी ये है कि पवंदीप ने मुंबई में नया घर ले लिया है और हर तरप से उन्हें बधाईयां भी दिजा नहीं है हाला कि पवंदीप कोई नहीं पता कि ये सब हो गया रहा अचानक से उन्हें लोग बधाईयां क्यों दे रहे हैं चाद आप में भी ये बास सुनी होगी और आप भी ये जाना चाह रहे होंगे कि आरुनीता भी उनके साथ रहेंगी या नहीं ये घर पवंदीप रंटा दोनो ने मिल कर लिया है तो फैंस पूरी अपडेट हम आपको देते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दे हमारा न्यू ब्लॉक आ चुका है जो की धहमाल मचा रहा है वीडियो का लिंग वीसे डिस्क्रिप्शर में दिया है जल्दी से जाकर चेक आपकरें स शेयर करें और सstraink काना भिलकूल मूलें तो फैंस पवंदी पराजन ने मुंबई में घर तो लिया लेकिन नया घर नहीं लिया है बलकि किराय का घर लिया है पवंदीप के साथ आरू नीता भी नहीं रहेंगी बहूंदीप अकसर शो को लेकर बाहर घुमते रहते हैं इसलि वो घर में बहुत कम रहते हैं और जोती दीव के साथ उनकी मां उनका ख्याल रखने के लिए उनके साथ ही रहेंगी। जब तक ये बड़े सिंगर नहीं बन जाएंगी तब तक ऐसे ही संगर्स करेंगी और ऐसे ही कम बजट में गुजारा करेंगी। हैर्विन से आप अरुनीता की पहचान कर रहे होंगी। लेकिन ऐसा नहीं है। वीडियो में जिसे आप अरुनीता समझें वो अरुनीता नहीं है बलकी पवंदीप राजन है। जैसे कि इस बार confused हुए हैं वीडियो को गौर से देखेंगे तो आपको आरुनीता के विश में पवंदीप नजर आएंगे हर कोई इस वीडियो में आरुनीता ही पता रहा था लेकिन जब सर सामने आया तो सब हैरान रहे गे जब आरुनीता ने इस वीडियो को बाइक के मिरर से बनाया तो मिरर में पवंदीप के हाथों को साफ साफ देखा गया उनके हाथों से पहचान हो गई बाइक के शीशे में पवंदीप का चहरा भी साफ दिख रहा है और उनके पीछे आरुनिता बैठी दिखाई दे रही है तो आपको ये दिल्चास वीडियो कैसी लगी क्या आप भी आरुनिता को सच में राइट करते देखना चाहते हैं तो फैंस ये दिन भी दूर नहीं है क्योंकि पहुंद इप उनके साथ है तो फैंस नेहा गगर पहले एपिसोड में ग्रीन ड्रिस में पहुंची विशाल हिमेश के बीच जज़ बनकर बैठी नेहा को बहुत ही क्यूट और प्यारे अंदाज में देखा गया नेहा गगर के सामने रूपम भंडारी नाम की कंटेस्टन परफॉर्मस देने आती है हैरानी तो तब होती है जब रूपम दो बड़े बड़े थैलों के साथ मंच पर आती है उनके थैलों में समान होता है और थैलों के साथ रूपम को देकर सब हैरान रह जाते है सोच में पर जाते हैं कि आखिर बैग में है क्या और रूपम के लिए बैग इतने जादे जरूरी थे कि वो पर्फॉर्मेंस के दौरान उन्हें साथ में ही लाई है निहा गकर बोल पड़ती हैं कि मैं ये बात जानने के लिए बहुत जादा एक्साइटेड हूँ कि इन बैग में क्या है और आप क्यों लाई हैं रूपम से निहा कहती हैं कि मैं देखूंगी लेकिन उससे पहले आप गाना सुनाएं फिर मैं ये बैग देखूंगी रूपम गाना सुनाने के बाद अपने बैग से येरिंग निकालने के बाद निहा गकर के पास ले जाती हैं और बोती हैं कि इने लेली जी इन बैग में जो भी समान है वो मेरी रोजी रोटी है इन येरिंग को बेच कर वो अपने घर का गुजारा करती हैं नेहा काकर उनसे यरिंग्स खरीदती हैं और वार्गनिंग भी करती हैं आलग कि नेहा के वार्गनिंग करने पर विशाल और हिमेश कहते हैं कि हमें पैसे देने में कोई दिक्कत नहीं है इसलिए हमें बार्गनिंग भी नहीं करनी चाहिए तब नेहा कहती हैं कि लड़कियों सुशान सिंग राजपूत का रिलेशन्शिप काफी वक्त तक चला था और हर किसी की नजरों में था दोनों की जोड़ी को खुब पसंद किया गया था लेकिन सुशान सिंग राजपूत से मिले धूगी के बाद अंकिता चूट गई थी उन्हें विकी जैन में अपना पाटनर मिला और 2021 में अंकिता लोखंडे ने विकी से शादी कर ली रुवीना दिलैक को उनके को स्टार और एक्स बॉइफरेंट अविना सचदेब से धोका मिला था इसके बाद रुवीना दिलैक ने अभिनव शुकला को अपना हम सफर बना लिया है और आज भी ये चोड़ी सुर बाद आज अक्टर शाही जिंदगी जी रही है इनके अलावा नेहा ककर जो अपने ब्रेक अप को लेकर कई बार सुर्कियों में आ चुकी है निहा ककर को एक्टर हिमाश कोली से धोका मिला था जिसके बाद वो टेलिवीजन पर भी रोई थी और हर कोई निहा ककर के ब्रेक अप की खवर सुनकर शौक रह गया था लेकिन इस धोकी के बाद रोहन प्रीज सिंग उनकी जिन्दगी में प्यार की किरन लेकर आय वहीं एक्टरस कामया पंजाबी को एक्टर करण पटेल से धोका मिला था जिसके बाद कामया ने वंटी नेगी से शादी की हाला कि इनकी शादी भी सफल नहीं हो पाई लेकिन शलब डांग एक्टरस की जिंदगी में दोवारा प्यार की उमीद लेकर आये थे और अनीता हस चंदानी को एक्टर अजास खान से धोका मिला था लेकिन रोहीत रेटी से प्यार होने के बाद अनीता ने तुरंत घर वसा लिया था एक्टरस गोहर खान और कुशल टनन की जोड़ी बिग बॉस में बनी थी लेकिन शो से बाहर होते ही दोनों अलग हो गयते वहीं जैस दर वार गोहर खान की जिन्दीगी में प्यार का बहार लेकर आए दोनों शादी के बाद खुशी-खुशी रह रहे हैं इनके अलावत दिव्यांका तृपार्ती ने करीब आठ सालों तक शौरत महला होत्रा को डेट किया था लेकिन उनसे मिले धोके ने दिव्यांका को पूरी खुब सूरत है इस बात का सबूत उनकी कुछ फोटोस में देखा जा सकता है उनके घर को देखकर किसी की भी आँखे चौथिया जाएंगी सना खान शादी के बाद हानीमून मना ने दुबाई गई थी उनकी फोटोस सोचल मीडिया पर खुब वाइरल हों थी सना खान ने दुबाई में रहते हुए 24 कैरेट गोल्ड प्लेट्स कॉफी का भी लुफ्ट उठाया था इस से एक जुड़ी फोटो शोशल मीडिया पर इंस्टाग्राम पर देख सकते हैं सना खान कुछ दिनों पहले पती मुफ्टी अनस सयद के साथ माल दीब भी गई थी जहान उन्हें ना केबल बीच का लफ़त उठाया बलकी क्रूस पर भी एक सिबढ़ कर एक पोस देती नजर आई थी और सना खान अकसर अपने पती मुफ्टी अनस सयद के साथ मक्का की जियारत पर जाती है एक्ट्रिस वहां रहते हुए फोटो और वीडियो शियर करना भी नहीं भूलती है सना खान आलिशान घर के साथ साथ शानदार कार की भी माल की नहीं एक्ट्रिस के पास रेंज रोवर जिसकी कीमत करीब दो करोड बताई जाती है सना खान ने शोवीज को भले ही अलविदा कह दिया हूँ लेकिन उनों ने काम करना नहीं बन किया एक्ट्रिस ने अपना एक इस पास शुरू किया जिसका नाम है फेस इस प्रावाई सना खान